वेलकम बेकर नमस्कार दोस्तों स्वागत है अब सभी का से स्टॉक चैनल की एक और नई वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में एक और ऐसे AI टूल के बारे में आपको यहां पर जानकारी दूँगा जहां से आप पने book covers बना सकते है, wallpapers बना सकते है, posters बना सकते है, logos बना सकते है, stock images बना सकते है, illustration बना सकते है, arts बना सकते है और इस platform का नाम है stock img.ai और stock image.ai के नाम से इसे जो है यहां पर जाना जाता है तो इस platform के बारे में overview जानेंगे कैसे इसे use कर सकते हैं कैसे इसका use करके आप book cover, wallpaper और logos यहाँ पर design कर सकते हैं इसके बारे में जानेंगे नमस्कार दोस्तों मैं हूँ से सुलन की आप देख रहे है से श्टॉक सेनल जहाँ पर आपको YouTube, blogging, make money tips, educational and technical support knowledge समय समय पर मिलते रहता है तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं तो दोस्तों जैसी आप इस platform पर यहाँ विजिट करते हैं इसका जो first look है आपको कुछ इस तरह से यहाँ पर दिखता है यहाँ पर आपको बताया जाता है कि आप यहाँ से जो है आइकन जनरेट कर सकते है AI के थुरू आप यहाँ से जो है books cover जनरेट कर सकते है AI के थुरू wallpapers बना सकते है poster बना सकते है logos बना सकते है arts यहाँ पर बना सकते है इस platform के थुरू आपको जो भी काम यहाँ पर करवाना हो उस button पर आपको जो है यहाँ पर टिक करना है और यहाँ पर आपको अपने Google account के थार्फ you sign-in कर लेना है यहाँपर आपको इसके price list यहाँ पर पर choose कर सकते है कोई भी plan यहाँ पर ले सकते है लेकिन मैं यहाँ से free वाला plan purchase करूंगा और इसके लिए यहाँ पर जो है आपको pricing वाले जो detail वाला बटन दिख रहा है इस पर जो है आपको click करना है यहाँ पर जो है आपको zero per month यहनि की try per free वाला वाफसन chain करना है यहाँ से जो है again इसे cancel वाले बटन पर click कर देंगे यहाँ पर जो है आपको क्या बनाना है अगेन आपको जो यहां से चूज करना है जैसे कि मैं यहां पर logo design करना चाहता हूँ logo वाले बटन पर click करूँगा यहां पर जो है आपको type करना होगा text के format में कि आप किस तरह का logo वाले बटन पर design करना चाहते है तो मैं यहां पर type करता हूँ old main young style और generate वाले बटन पर click करता हूँ तो यहाँ आपको old main young style में जो है आपका logo बनकर यहाँ पर तयार हो गया है यहाँ पर आप इसमें कुछ editing भी कर सकते है इसे export करके यहाँ से download कर सकते है यहाँ से edit वाले option पर edit कर सकते है और कुछ background में change करने हो तो background में change कर सकते है यहाँ से आप इसे zoom in और zoom out करके यहाँ पर देख सकते है इसी तरह से आप यहाँ पर book covers design कर सकते है book cover आपको किस तरह का चाहिए यहाँ से wallpapers design कर सकते है आपको किस तरह का wallpaper चाहिए posters design कर सकते है आपको किसी product के लिए poster चाहिए तो poster यहां से design कर सकते है यहाँ पर stock images जो है आप तयार कर सकते है आपको stock images वगेरे चाहिए तो edit भी कर सकते है logos बना सकते है आप अपने channel के लिए किसी और चीज़ के लिए यहाँ पर logos या images तयार कर सकते है illustrations यहाँ पर बना सकते है आपको यहाँ पर अपने videos वगरे के लिए यहाँ पर जिस तरगी graphic चाहिए वो बना सकते है wave AI यहाँ पर तयार कर सकते है wave AI के through भी यहाँ पर बन सकते है QR code वगरे यहाँ पर तयार कर सकते है text effect भी जो है आप यहाँ से तयार कर सकते है पर जो है इनके options आपको जो है देखने को मिल जाते हैं यहां पर जो है इनके plans आप देख सकते हैं यहां पर जो free वाला plan है इसमें जो है आपको केवल एक image credit करके आप देख सकते हैं कि किस तरह की image यहां पर बनेगी जो कि मैंने अभी जो है आपको वीडियो में यहां पर है इसलिए जो है आगे और यूज करके मैं इसे नहीं दिखा पा रहा हूँ यहाँ पर जो 19 डालर पर मंत वाला जो प्लान है इसमें जो है आपको यहाँ पर unlimited images देखने को मिल जाती है इनकी history देखने को मिल जाती है जो 29 डालर पर मंत वाला प्लान है इसमें जो है आपको unlimited images देखने के मिलेगी और सारे विकलप और options यहाँ पर AI के थुरू आपको देखने को मिलेगे और भी expensive plan भी इनके पास है जैसे ही आप यहाँ पर use करना चाहते है उसके साब से कर सकते है yearly आप यहाँ पर देखेंगे तो yearly plan भी इनके पास यहाँ पर मौझूद है यहाँ पर जो है आपको gallery देखने को मिलेगी यानि कि किस तरह के product यहाँ पर आप बना सकते है इस gallery में से आप देख सकते है यह जो भी product आप यहाँ पर screen पर देख पा रहे है इस तरह के सारे product यहाँ पर इस tool की मदद से जो है आप डिजाइन कर सकते है यहाँ पर जो है आपको books वाले option में किस तरह की book वाल wallpapers आप बना सकते है वो आप यहाँ पर देख पाएंगे यहाँ पर logos वाला जो option आप देख रहे है इसमें आप किस तरह के logo design कर सकते है उसका भी option जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलता है जो by default इस tool की ओर से जो बने हुई logos है वो आप यहाँ पर देख सकते इस तरह के logos आप यहाँ पर बना सकते है इस तरह के wallpapers आप यहाँ पर बना सकते है उनके भी demo यहाँ पर आपको इस gallery में देखने को मिलते है कि इस तरह के wallpapers जो है आप यहाँ पर design कर सकते है अपने thought के according यहाँ पर बता कर यहाँ पर text करेंगे और वैसी images आपको जो है यहाँ पर बनकर मिल जाएगी यहाँ पर जो है आप इस तरह के stocks बना सकते है वो भी जो है यहाँ पर बताया ग categories आप यहाँ से select कर सकते है इन categories में से आपको किस category पर काम करना है वो देख सकते है यहाँ से इनका contact page भी दिया गया है इससे contact भी आप यहाँ पर कर सकते है और discard वाल option भी है इससे जो है आप discard भी कर सकते है तो इस तरह से यहाँ पर stock image.ai का प्रयोग करके आप अपने लिए अपने product के लिए बहुत अच्छे अच्छे तरीके के wallpapers, logos, book cover और posters यहाँ से जो है design कर सकते है उम्मेद करता हूँ यह tool आपको पसंद आया होगा और यह overview वीडियो भी आपको यहाँ पर पसंद आया होगा यह वीडियो जानकारी आपको अच्छे लगी हो तो वीडियो को